जीवन के लिए डिसीजन और डिसीजन के साथ उस पर एक्शन होना बहुत जरूरी है। अनिर्णय की स्थिति में कुछ भी नहीं किया जा सकता है, लेकिन केवल निर्णय लेकर के भी बहुत कुछ बदला नहीं जा सकता है जब तक कि लिए गए निर्णय के लिए आप अपना एक्शन ना शुरू कर दें। बहुत सारे विद्यार्थी रोज डिसीजन लेते हैं कि आज से पढ़ाई शुरू करेंगे और ये पार्ट ऐसे खत्म करेंगे, इस पार्ट पर ऐसे जो है अपना स्टडी प्लान बनाएंगे, और लेकिन वो उसको लागू नहीं कर पाते हैं। तो एक चीज जान लें आप, ऐसी स्थिति में कोई भी बड़ी सफलता नहीं प्राप्त की जा सकती है। आज के दौर में जब प्रतिस्पर्धा इतनी कठिन हो गई है, एक एक नंबर सफलता असफलता को निर्धारित कर रहा है, तो ऐसी स्थिति में लिए गए निर्णय पर तुरंत एक्शन जरूरी है। कमांडो के स्तर पर एक्शन बहुत जरूरी है। तो मेरा आप सभी लोगों से आग्रह है कि आप अपना जो भी डिसीजन लें, मान लीजिए आपको यूपीएससी के एग्जाम को क्रैक करना है या स्टेट सिविल सर्विसेज का एग्जाम यूपीपीसीएस है, बीपीएससी है, mppcs rs का एग्जाम है, तो आप एकदम डिसीजन ले करके एक्शन में आ जाइए। कमर कस लीजिए, मुट्ठी बांध लीजिए, क्योंकि मनुष्य के एक तरीके से देखा जाए क्षमता से ऊपर इस दुनिया में कुछ भी नहीं है। एक बार बहुत अच्छा प्रयास करके आप देखिए, निश्चित रूप से आप देखेंगे आपकी किस्मत पलटेगी और आपका जीवन बदलेगा। आज से हम लोग एक नए जो है श्रृंखला, संवाद श्रृंखला की शुरुआत कर रहे हैं। संवाद सीरीज पूरी तरीके से एग्जाम ओरिएंटेड होगी। इसमें हम लोग जो बात करेंगे वो जो है पीटी में पूछे जाने वाले प्रश्नों और मेंस में पूछे जाने वाले प्रश्नों से इसका पूरा सरोकार होगा। मुझे लगता है कि इस सीरीज को अगर आप पूरी तरीके से सुनेंगे और रोज इससे जुड़े रहेंगे तो एग्जाम में आपको सीधे प्रश्न मिलेंगे। अगर आप यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं तो आपको बहुत सहजता होगी। और चूंकि अब स्टेट एग्जाम भी यूपीएससी के ही अलाइनमेंट पर आगे बढ़ रहे हैं, यूपीएससी के लाइन और लेंथ पर आगे बढ़ रहे हैं, इसलिए आपको स्टेट एग्जाम में भी इससे, इस पूरे संवाद सीरीज से, संवाद श्रृंखला से बहुत ज्यादा लाभ होगा। तो आज हम लोग इस सीरीज में पहला विषय जो हम लोगों ने चुना है वो है शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन, शंघाई सहयोग संगठन, जिसकी भारत 2023 में अध्यक्षता कर रहा है।
आप सभी लोग जानते होंगे कि संघाई सहयोग संगठन, जिसको SCO कहा जाता है साठ में, यह दुनिया का सबसे बड़ा क्षेत्रीय संगठन माना जाता है। क्षेत्रीय संगठनों में इससे बड़ा कोई भी संगठन नहीं है। आप जानते होंगे इस साल भारत जी ट्वेंटी की भी अध्यक्षता कर रहा है, SCO की भी अध्यक्षता कर रहा है, लेकिन SCO के बारे में थोड़ा सा आपको जानना चाहिए। देखिए, SCO की स्थापना 1996 में की गई और तब इसे नाम दिया गया था संघाई फाइव, और उस समय इसके सदस्य देश थे रूस, चीन, इसके अलावा किर्गिस्तान, कजाकिस्तान और ताजिकिस्तान। और तत्कालिक लक्ष्य था कि जो देश यूएसएसआर से मध्य एशिया में आजाद हुए, उनके सीमा पर जो चुनौतियां हैं उनका समाधान किया जाए। क्योंकि मध्य एशिया के देशों की सीमा ज्यादातर रूस से और चीन से लगती है, इसलिए चीन ने विशेष पहल किया रूस के साथ कि हम दोनों देश मिल करके जो मध्य एशिया के देश आजाद हुए इनके साथ एक संगठन बनाएं और ये संगठन बॉर्डर से रिलेटेड जो इश्यू है उसको डिसॉल्व करे, उसको रीएड्रेस करे। और इसी संदर्भ में उन्नीस सौ छियानवे में संघाई फाइव के नाम से इस संगठन की शुरुआत हुई। और आपको जान करके आश्चर्य होगा, इस संगठन ने, ने मात्र तीन वर्षों में, मतलब उन्नीस छियानवे, सत्तानवे, अट्ठानवे, मात्र तीन वर्षों में ही सीमा से संबंधित सभी विवादों का समाधान कर दिया, जिसके नाते इस संगठन को अंतर्राष्ट्रीय प्रतिष्ठा प्राप्त हुई। पूरी दुनिया में जानते इस संगठन की चर्चा होने लगी कि एक नया संगठन बना है और वो अपने उद्देश्यों को लेकर के इतना सक्रिय हो गया है। और आप जानते हैं उसी दौर में इसको एशियन नाटो कहा जाने लगा कि यह एशिया का नाटो है, क्योंकि नाटो भी क्या करता है, सुरक्षा के मुद्दे पे काम करता है, सिक्योरिटी के इश्यू को रिजॉल्व करता है, डिसॉल्व करता है। और SCO भी मध्य एशिया और इसके क्षेत्रों में सिक्योरिटी के इश्यू को ही डिसॉल्व कर रहा था। तो इसी नाते इसको एशियन नाटो कहा गया। कई बार ये क्वेश्चन पूछा भी गया कि भाई एशियन नाटो किसे कहा जाता था, तो संघाई सहयोग संगठन को। लेकिन आप जानते हैं शुरू में जब इस संगठन की स्थापना रही तो इसको संघाई फाइव कहा जाता था, लेकिन 2001 में जब इसमें उज्बेकिस्तान को जोड़ा गया छठवें देश के रूप में, तब इसका नाम कर दिया गया संघाई सहयोग संगठन।
शंघाई कॉपरेशन ऑर्गेनाइजेशन 2001 में छह सदस्य हो गए और इस संगठन का उद्देश्य भी बदल गया। 2001 से फ्रॉम 2001 इस संगठन का उद्देश्य हो गया ऊर्जा आपूर्ति के मुद्दे और आतंकवाद के मुद्दे से लड़ना, अर्थात जो एनर्जी सप्लाई से जुड़े हुए इश्यूज हैं उनको एड्रेस करना और टेररिज्म से जुड़े हुए इश्यूज को एड्रेस करना। 2005 से भारत ऑब्जर्वर का दर्जा इस संगठन में प्राप्त करता है, क्योंकि भारत की एक बड़ी भूमिका है। भारत ऊर्जा का बहुत बड़ा जानते हैं कंज्यूमर है। ऊर्जा की देखा जाए पूरी दुनिया में तो हम लगभग चौथे बड़े जानते हैं ऊर्जा के जो है उपभोक्ता हैं। हमें ऊर्जा की जरूरत रहती है, पेट्रोलियम की, प्राकृतिक गैस की और जो भी इस तरीके की एनर्जी, फॉसिल एनर्जी है। और आप जानते हैं कि मध्य एशिया नेचुरल गैस का एक बहुत बड़ा क्षेत्र माना जाता है और मध्य एशिया पर बहुत देशों की जो निगाह है इसी कारण से है क्योंकि मध्य एशिया में प्राकृतिक गैस का बहुत बड़ा भंडार पाया जाता है। इसके अलावा एनर्जी में अगर आप देखेंगे तो मेटेलिक एनर्जी भी है। आप कहेंगे मेटेलिक एनर्जी क्या? अरे भाई, यूरेनियम, यूरेनियम बहुत बड़ी मात्रा में Kazakhstan, Kyrgyzstan, Uzbekistan, Tajikistan, Turkmenistan में, ये पांचों मध्य एशिया के देश हैं। 2017 तक आते आते भारत, 2017 में ही भारत एससीओ का पूर्णकालिक सदस्य बना। यद्यप खाली भारत ही नहीं बना, भारत के साथ चाइना ने कार्ड खेला और पाकिस्तान को भी जानते हैं एससीओ का मेंबर बनाया गया। कई जगह ऐसा रहता है कि जहां भारत को प्रयास करता है वहां पाकिस्तान को अपने आप एंट्री मिल जाती है, क्योंकि हमारे विरोधी देश खासकर चीन का प्रभाव जिस तरीके से बढ़ता गया उसने पाकिस्तान को भी तमाम जगह एंट्री दिलवाई। तो 2017 में भारत एससीओ का पूर्णकालिक सदस्य बना और भारत के साथ पाकिस्तान भी सदस्य बना। तो पहले छह सदस्य थे, 2001 तक जुड़ गए थे, अब एससीओ में टोटल आठ सदस्य हो गए। मतलब वर्तमान में एससीओ में टोटल ये आठ मेंबर हैं और एससीओ एनर्जी के इश्यू और टेररिज्म के इश्यू को पूरी तरीके से एड्रेस कर रहा है। आने वाले समय में चार और देश भी इसके सदस्य बन सकते हैं, जिसमें सबसे ज्यादा संभावना है ईरान के सदस्य बनने की, मंगोलिया के सदस्य बनने की और बेलारूस, अफगानिस्तान है। बेलारूस और अफगानिस्तान का मुद्दा तो थोड़ा बहुत खटाई में दिखता है, लेकिन ईरान और मंगोलिया जल्दी ही इसका सदस्य बन सकता है। और एससीओ का संगठन भारत के आने के कारण थोड़ा सा बैलेंस हुआ है। पहले इसे अमेरिका का पूरी तरीके से विरोधी संगठन माना जाता था। तो आप कहेंगे कि भारत इसमें क्यों आया? क्योंकि भारत भी अपनी इंटरनेशनल निगोसिएशन की कैपेसिटी को बढ़ाना चाहता है। हम बार्गेनिंग कब ज्यादा कर पाएंगे? हम संयुक्त राष्ट्र की संस्थाओं में सुधार का दबाव कब बना पाएंगे? हम आईएमएफ, वर्ल्ड बैंक में सुधार का दबाव कब बना पाएंगे? हम जी सेवन से लेकर के जी ट्वेंटी जैसी संस्थाओं में सुधार के लिए दबाव कब बना पाएंगे? जब हम ऐसे संगठन में होंगे जहां पर अमेरिका को सीधे चुनौती दिख रही होगी या पश्चिमी देशों को सीधे चुनौती दिख रही होगी। और एससीओ एक ऐसा ही मंच है जिसको लेकर के अमेरिका हमेशा, अमेरिका के कान खड़े रहते हैं, वो सतर्क रहता है। ऐसे में एससीओ में हमारे आने से 2017 से भारत की बार्गेनिंग कैपेसिटी बढ़ी है और यही कारण है कि पश्चिम के देशों के द्वारा और अमेरिका के द्वारा भी भारत को लेकर के थोड़ा एक तरीके से देखा जाए तो बहुत ही नरमी दिखाई जा रही है। यद्यप पश्चिमी देश सीधे किसी के कब्जे में आते नहीं है, उनकी अपनी स्वतंत्र विदेशी नीति है और वो सीधे प्रोफेशनल तरीके से काम करते हैं। वो उन, वो अपने राष्ट्रीय हितों के लिए, आर्थिक हितों के लिए सारे जो है निर्णय उसी के क्रम में लेते हैं। और ऐसे में एससीओ में हमारे आने से एक संभावना बनी है कि हम अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर प्रतिष्ठित होएंगे। वैसे भी जानते हैं एससीओ कोई सामान्य संगठन नहीं है, क्योंकि जिस संगठन में चीन है, रूस है, उसमें भारत बड़े, भारत जैसे बड़े देश का आ जाना अपने आप में एक नई धुरी को, एक नई एक्सिस को जन्म देता है। लेकिन अभी बड़ा इंटरेस्टिंग है, भारत की सरकार ने पाकिस्तान के रक्षा मंत्री को एससीओ के मई में होने वाली बैठक के लिए आमंत्रित किया है। आप जानते हैं, जब से भारत पाकिस्तान का बंटवारा हुआ 1947 से, तब से पाकिस्तान का रक्षा मंत्री सिर्फ एक बार भारत आया है, 1972 शिमला समझौते के समय। और आपको यह जान करके आश्चर्य होगा कि भारत ने पाकिस्तान के रक्षा मंत्री को क्यों आमंत्रित किया है, जबकि पूरा भारत पाकिस्तान के बीच में खेल बिगाड़ने का सारा काम पाकिस्तानी सेना और वहां के रक्षा मंत्रालय का ही है। एक तरीके से देखा जाए तो पाकिस्तान की सेना और रक्षा मंत्रालय ही भारत के और पाकिस्तान के बीच में कटुता के लिए मुख्य जिम्मेदार है। तो फिर रक्षा मंत्र, रक्षा मंत्री को आमंत्रित क्यों किया गया? क्या यह भारत नरमी का संकेत दे रहा है कि भारत पाकिस्तान के बीच में आगे बहुत अच्छा संबंध होने वाला है, बहुत अच्छा जुड़ाव होने वाला है? बिल्कुल नहीं।
भारत अंतर्राष्ट्रीय प्रतिबद्धता को निभा रहा है। भारत का यह मानना है कि द्विपक्षीय मुद्दों को बहुपक्षीय मंच पर न उठाया जाए। और जानते हैं एससीओ दुनिया का सबसे बड़ा क्षेत्रीय संगठन है और इसमें हम जो है आपसी मुद्दे, बाइलेटरल जो इशू है उसको नहीं उठाते। इसमें हम मल्टीलेटरल इश्यूज या जो रीजनल इश्यू है या जो एससीओ के इश्यू हैं उसको उठाते हैं। और यही जो है इसके उद्देश्य को ही ध्यान में रखते हुए भारत ने पाकिस्तान के रक्षा मंत्री को आमंत्रित किया है। अब देखिए, पाकिस्तान भी पेचो, पेसो पेश में है। पहले भारत ने पाकिस्तान के विदेश मंत्री को आमंत्रित किया और अब रक्षा मंत्री को आमंत्रित किया है। तो ऐसे में एससीओ संगठन इस बार जितनी भी सिविल सेवा के एग्जाम होने वाले हैं, चाहे वो prelims के एग्जाम हो चाहे मेंस के एग्जाम में हो, सब में जानते हिट टॉपिक है जहां से प्रश्न पूछा जा सकता है। और जानते मेंस में भी इस पर बहुत अच्छा प्रश्न आ सकता है कि भाई एससीओ संगठन पर चर्चा कीजिए, यह किस प्रकार की रणनीति और उद्देश्यों को प्राप्त करने की दिशा में आगे बढ़ रहा है। या ऐसा प्रश्न आ सकता है कि क्षेत्रीय संगठनों में एससीए की सफलता ने इसे प्रमुख संगठन बना दिया है, भारत इस संगठन को लेकर के किस प्रकार की रणनीति पर आगे बढ़ रहा है, प्रकाश डालिए। या एससीओ संगठन के बारे में जानते हैं प्रश्न पूछे जा सकते हैं। आप मोटे तौर पर जान लें, देखिए पूरी दुनिया शक्ति से ही संचालित होती है। कोई भी विचार और कोई भी विचारों को लेकर के बनाया गया मानक अब दुनिया को संचालित नहीं कर पाता है। ऐसे में जिसके पास शक्ति होगी या जिस संगठन के पास शक्ति होगी उसी की क्षमता सबसे ज्यादा मानी जाएगी। और इस समय पूरी दुनिया आप देखेंगे दो प्रकार के धड़े में मुख्य रूप से जो है बटी हुई दिखती है। एक अमेरिका का नेतृत्व, पश्चिमी देशों का नेतृत्व और उसका प्रभाव, और दूसरा आप जानते हैं दूसरा जो है दूसरा चाइना का जो दूसरा चाइना का प्रभाव है। चाइना से भी प्रभावित होकर के बहुत सारे देश जानते हैं ग्रुप बनाए हुए हैं और उसके अकॉर्डिंग जानते हैं निर्णय लेते हैं। ऐसे में भारत का पश्चिमी संगठन में भी शामिल होना और भारत का ऐसे संगठनों में शामिल होना जहां रूस और चीन जैसे देश हैं, जैसे ब्रिक्स में भी हम लोग मेंबर हैं या सीओ में भी हम लोग मेंबर हैं। इसके अलावा एक संगठन और है रिक, रसिया, इंडिया और चाइना ट्रायंगल है। 1998 में यह संगठन बना था। ब्रिक्स जानते 2009 में बना, SCO 1996 में बना। इन संगठनों में आना भी जानते हैं यह भारत का की एक विशेष रणनीति है, ताकि हम बार्गेनिंग की स्थिति में बेहतर ढंग से हों और साथ ही हम भी अपने आर्थिक हितों को, अपने जो है सामरिक हितों को साध सकें और साथ ही भारत से, भारत के जो प्रवासी मुद्दे भी हैं, भारत के लिए जो अंतर्राष्ट्रीय मुद्दे भी हैं, उसमें भी बढ़त बना सकें। और इन्हीं सब संगठनों का प्रभाव है कि रूस यूक्रेन युद्ध में भी भारत अपना एक तरीके से देखा जाए प्रभाव रख रहा है और पूरी दुनिया के देश भारत के प्रभाव को मान रहे हैं। तो इस संगठन की विशेष चर्चा में आज हम लोगों ने जो है इन चीजों की चर्चा की। एक चीज हमेशा ध्यान रखें, पढ़ना बहुत जरूरी है। अपने समय के क्षण क्षण को और अपने जीवन के कण कण को लगा दीजिए अपने जीवन को बदलने में, और एक एक क्षण का उपयोग करके जानते हैं अपनी सफलता को अपने पक्ष में लाने का प्रयास करिए। निश्चित रूप से न केवल आपका जीवन बदलेगा बल्कि भारत के बेहतर भविष्य के लिए एक अच्छे व्यक्ति का जानते हैं चयन होगा और साथ ही साथ आपको जिन लोगों ने आधार बनाया है वह भी आपको देख करके, आपसे प्रेरित होकर के अपने जीवन में आगे बढ़ सकेंगे। सबको बहुत बहुत धन्यवाद।